प्यारे दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की स्टडी। तो उम्मीद करेंगे आप सभी काफ़ी बेहतर होंगे और आपकी पढ़ाई भी लगातार बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो आज के इस क्लास में हम लोग करेंगे भाई 12th chemistry यानी कि रसायन विज्ञान का एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर का सोल्यूशन, जिसका आपका कोड होने वाला है तीन सौ सैंतालीस जी डी, यानी कि जो आज का हमारा ये पेपर है तीन सौ सैंतालीस जी डी कोड का है। और इस पूरे पेपर का पूरा का पूरा हल आपको इसी वीडियो में मिलेगा, यानी कि आपको यहाँ पर जितने भी इसके numerical रहेंगे, यानी जिन्हें आप लोग आंकिक प्रश्न बोलते हैं, ठीक है, सारे के सारे आंकिक प्रश्न आपको यहाँ पर कराए जाएंगे। इसके आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जितने भी रहेंगे सारे यहाँ पर सॉल्व कराए जाएंगे। साथ में इसकी कुछ रिएक्शन होती हैं, रिएक्शन को भी आपको कराया जाएगा। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरा अंत तक देखिएगा, काफ़ी सारे वायरल क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। यहाँ पर आप लोग देखते जाइएगा। इसका देखिए पूर्णांक जो रहेगा आपका सत्तर नंबर Chemistry का रहता है, तीन घंटे पंद्रह मिनट इसका टाइम रहता है। ये नोट्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, है ना, नोट्स को भी आप पढ़ सकते हैं। इसमें जो प्रारंभ के पंद्रह मिनट होते हैं परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र यानी भाई पेपर पढ़ने के लिए निर्धारित होते हैं, ये आप समझ सकते हैं। निर्देश इसके रहेंगे, निर्देश भी आप पढ़ लेना, है ना। यहाँ पर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये चार निर्देश दिए गए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर देखेंगे इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो स्टार्ट होते हैं। यहाँ पर पहला प्रश्न आप पढ़ सकते हैं पूरा अच्छे तरीके से। इस प्रश्न के प्रत्येक खंड में चार विकल्प देखो दिए रहते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में, तो आप लोग बाकी इसका सारा कुछ देख लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका परासरण दाब सबसे कम होता है। इस टाइप से क्वेश्चन कह रहा ना, सबसे कम परासरण दाब किसका होता है। तो देखो आपके सामने पोटेशियम क्लोराइड विलयन हो गया, स्वर्ण विलयन, और क्या है मैग्नीशियम क्लोराइड विलयन और एल्युमिनियम फास्फेट विलयन। तो देखिए जब स्वर्ण विलयन का नाम आ जाता है तो भाई आप याद रखना जो स्वर्ण विलयन होता है इसमें जो परासरण दाब होता है वो सबसे कम होता है। इतना चीज आपको या, जो है हमेशा याद रखना। अगर जहां पर स्वर्ण की बात करेगा तो वहां पर आपका सबसे कम परासरण दाब आपका आएगा ही आएगा। तो इसका सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। का नंबर क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अधिक अम्लीय है। अब देखिए अधिक अम्लीय की बात कर रहा है तो अब यहाँ पर याद रखना आपके अम्लीय तो यहाँ पर दो हैं, एक आपका तीसरा वाला ऑप्शन जो कि C two H five O H, यानी कि ये आपका क्या दिया गया भाई, एथिल अल्कोहल दिया गया, ठीक है ना, एथिल अल्कोहल दिया गया है। अब एथिल अल्कोहल और एक आपका भाई है क्या, फिनॉल, इन दोनों में से सबसे ज्यादा अम्लीय कौन होगा, क्योंकि ये दोनों अम्लीय हैं। लेकिन अगर बात करें अधिक अम्लीय की तो फिर इन दोनों में से जो आपका सेकंड वाला ऑप्शन है यानी कि जो फिनॉल वाला हमारा विकल्प है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि C six H five O H जो फिनॉल है ये आपका एथिल अल्कोहल से ज्यादा अम्लीय होता है। तो हमारा सेकंड वाला ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इसको चूज कर लीजिएगा आप लोग। चलिए तो अब यहां से आइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला है ल्यूकास अभिकर्मक। अब ल्यूकास अभिकर्मक को आप वैसे जानते होंगे कि आखिरकार ये किस काम में जो है हमारा यूज होता है। तो देखो ल्यूकास अभिकर्मक भाई एथिल अल्कोहल यानी अल्कोहलों का परीक्षण किया जाता है इससे। तो अब यहाँ पर इनमें देखो दो विकल्प सेम सेम लग रहे हैं, थोड़ा सा फर्क है। पहला वाला देखेंगे, कह रहा है कि सांद्र एच सी एल और निर्जल Z N C L two, इन दोनों की मिश्रण को ही भाई बोलते हैं क्या, ल्यूकास अभिकर्मक। यहां पर तनु है और यहां पर क्या है, सांद्र है। तो जो तनु वाला है वो राइट होता है, ठीक है। तनु एच सी एल कंफ्यूज मत होना आप लोग, कई बार एग्जाम में काफी बार गलती यही होती है। जो आपका सांद्र एच सी एल और निर्जल Z N C L two है, ये होता है ल्यूकास अभिकर्मक, ठीक है। तो ये राइट हुआ पहले विकल्प। अब मैं आपको बता रहा हूं तनु अगर आ जाएगा तो फिर यहां पर नहीं होगा ये, ठीक है ना। तो कंफ्यूज मत होना, इतना याद रखना आप लोग। तो पहला वाला विकल्प बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एसिटल्डिहाइड और एसीटोन में विभेद के लिए उपयुक्त अभिकर्मक कौन सा होता है। तो फिर भाई याद कर लेना, सिर्फ अभिकर्मक यहाँ पर बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ सिर्फ अभिकर्मक आपका राइट आंसर इसमें हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि निम्न में से कौन एमीन कार्बिल एमीन अभिक्रिया नहीं देती। अब देखो इसमें थोड़ा सा एक डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है, एमीन आपको बता दें तीन प्रकार का रहता है। एक होता है भाई, पहला आपका क्या होता है, प्राथमिक एमीन, है ना, आप सभी जानते हैं क्या होता है प्राथमिक एमीन। अब प्राथमिक एमीन में क्या होता है, इस टाइप से आपका NH2 group रहेगा, ठीक है, NH2, जो कि यहां पर एक, दो और यहां पर तीन, इनमें जुड़ा है। एक होता है दूसरा नंबर क्या, द्वितीयक, यानी दो अंश भी इसे बोलते हैं, द्वितीयक एमीन होता है, ठीक है, द्वितीयक एमीन। इसमें क्या होता है, NH group जुड़ा रहता है। एक होता है तीसरा आपका क्या, तृतीयक बोल सकते हो, या आप लोग टर्सरी या तीन अंश भी एमीन इसको बोला जाता है, ठीक है, तीन अंश, दो अंश और ये एक अंश, इस तरीके से इसमें एन ग्रुप रहता है। तो देखो जो आपका यहाँ पर प्राथमिक एमीन होगा, है ना, प्राथमिक एमीन होगा, ये कार्बिल एमीन अभिक्रिया देता है, इतना याद रखना। और यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नहीं देता है, क्वेश्चन भी कह रहा है कि नहीं देता है, तो फिर आपको याद रखना है जो द्वितीयक एमीन होता है ये आपका क्या है, नहीं देता है कार्बिल एमीन अभिक्रिया। तो यहाँ पर देखो आपका ऑप्शन नंबर जो तीसरा दिख रहा है C H three N H, ये एन एच ग्रुप देख सकते हो, यहां से क्या है एन एच ग्रुप ये इसमें अटैच है ना, तो यही वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है, क्योंकि यहां पर नहीं शब्द के लिए पूछा है, ठीक है ना। तो याद रखना आपका यहां पर राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा, तीसरा हो जाएगा। इस तरीके से यहां पर आपको ये तो मैंने समझाने के लिए आपको बताया है इतना चीजें, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर की बात करें तो भाई कौन सा हो जाएगा आपका, बोलेंगे यहां पर भैया हमारा तीसरा वाला विकल्प बिल्कुल करेक्ट है। आप तो नहीं होगी ना कंफ्यूजन। चलिए तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
देखिए नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है भाई विटामिन ए की कमी से होती है या होता है। तो यहाँ पर आपका कोई रोग जैसे अरक्तता, त्वचा रोग, नपुंसकता, रतौंधी, तो यहाँ पर विटामिन जो ए होता है इसकी कमी से रतौंधी यहाँ पर, ठीक है ना, कई बार आपने पढ़ा होगा ये क्वेश्चन। तो बस कर लो आप लोग यहाँ पर टिक ऑप्शन नंबर फोर्थ में, ठीक है, यही सही है। तो यहाँ से टोटल आपके जो छह ऑब्जेक्टिव थे, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव जो है आपके खत्म हो जाते हैं और इनका एक एक नंबर मिलता है हर एक क्वेश्चन का, तो यहाँ पर छह नंबर यहाँ से आपके फिक्स हो जाएंगे। इस तरीके से आप लोग अगर करेंगे। इसके बाद भाई आते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर आपका एक numerical प्रश्न है, ध्यान से समझिएगा, प्रयास करिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मैं आज जो है कराने वाला हूं। अब दूसरा प्रश्न यहां से स्टार्ट होता है ऑब्जेक्टिव के बाद, जिसमें का नंबर का विकल्प क्वेश्चन दिया गया है। 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर किसी पदार्थ के 45 ग्राम प्रति लीटर विलयन का परासरण दाब कह रहा है तीन दशमलव दो वायुमंडल है, ठीक है। विलयन स्थिरांक का मा, के मान की गणना कीजिए और अगर पदार्थ का आणविक द्रव्यमान 342 दिया हो। तो देखो इसमें सबसे पहले जो चीजें दी गई हैं उनको हम लोग लिखेंगे हल करने से पहले। मेरे साथ आप लोग बने रहेगा, हर एक चीजों को मैं आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से समझाने वाला हूं। तो देखिएगा यहां पर आपको लिखना क्या है, यहां पर दिया है, ठीक है, यहां से हल करते हैं। चलिए क्वेश्चन को लिखना है भाई, दिया है, ठीक है। अब क्या क्या दिया है समझिएगा। आपको दिया है टेम्परेचर, ठीक है, ये देखो टेम्परेचर दिया है यहां पर 20 डिग्री सेंटीग्रेड ये दिया है ना। तो चलिए इसको लिखते हैं हम लोग यहां पर टी, टेम्परेचर को हम टी से व्यक्त करेंगे। दिया है 20 डिग्री सेंटीग्रेड। अब इसको केल्विन में चेंज करना है तो क्या करोगे, 273 इसमें ऐड कर दोगे, तो ये क्या हो जाएगा आपका दो सौ तिरानवे, सॉरी यहां पर दो सौ तिरानवे, ये हो गया हमारा टेम्परेचर, यानी दो सौ तिरानवे केल्विन आपका ये हमारा टेम्परेचर आ चुका है, हमने इसी से निकाला। इसके बाद क्या दिया है, 45 ग्राम आपका दिया है यहां पर, इसमें क्या प्रति लीटर विलयन का परासरण दाब। तो यहां पर आपका इसका भार दिया है जो कि कितना है भाई, 45 ग्राम। तो W का मान कितना है यहां पर 45 ग्राम, इस तरीके से ये दिया है एक वैल्यू। इसी तरीके से प्रति लीटर बोला है ना, तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, एक लीटर हो जाएगा, ठीक है, एक लीटर होगा, यहां पर इसको लिख लो एक लीटर। ये तीन चीजें हमारे पास आ चुकी हैं। इसके बाद कह रहा है कि तीन दशमलव दो वायुमंडल ये दाब दिया है इसका, है ना। तो यहां पर आपका इसका प्रेशर कितना हो जाएगा, प्रेशर भाई कितना हो जाएगा, सॉरी यहां पर इसका प्रेशर कितना होगा देखिएगा, तो प्रेशर आपको यहां पर लिखना है P, है ना, ये भी था P। प्रेशर दिया है तीन दशमलव दो एटमॉस्फेयर यानी ATM वायुमंडल में दिया है, ठीक है, ये हो गया। अब आपको निकालना क्या है, तो कह रहा है विलयन स्थिरांक के मान की गणना कीजिए, यानी आपको इसमें निकालना है आर का मान, ठीक है, आर का मान ज्ञात करना है। और एक चीज आपके पास दी गई है इसका क्या, आणविक द्रव्यमान कितना है, आणविक द्रव्यमान 342। तो आणविक द्रव्यमान को आप यहाँ पर साइड में लिख लो, एम से व्यक्त करेंगे इसको, 342 ये दिया है, ठीक है। तो आपके पास कितनी चीजें दी गई हैं देखिएगा, एक आपका टेम्परेचर, दूसरा इसका वेट, तीसरा इसका वॉल्यूम, चौथा आपका इसका दाब और पांचवा इसका यहाँ पर आणविक द्रव्यमान। ये चार चीजें हमारे पास दी हैं और निकालना क्या है आपको, आर, यानी कि आपको निकालना है स्थिरांक का मान। चलिए तो अब यहाँ से इसके लिए जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो आपको पता होना चाहिए, तो आप आराम से निकाल दोगे। तो देखो जो इसमें सूत्र लगेगा, आपने सूत्र पढ़ा होगा, देखिए यहाँ पर लिखते हैं सूत्र, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। सूत्र आपका एक होता है पी वी इक्वल टू क्या होता है, आपने पढ़ा है एन आर टी, इसको आपने पढ़ा होगा, जरूर पढ़े हैं, ठीक है। अब देखिए एन बराबर जो होता है एन इक्वल टू, ये क्या होता है आपका, यहाँ पर एन की जगह पर आपका होता है डब्ल्यू अपॉन एम, ठीक है, यानी कि वेट अपॉन द्रव्यमान, ठीक है, ये एन, इसको आप यहाँ पर एन की जगह पर पुट करवा दीजिए, इस एन की जगह पर आपको ये आपको W upon M जो है रख देना है। जब इसको आप रखोगे तो यहाँ से ये जो सूत्र बनेगा नया, ये क्या बन जाएगा, राइट, जो कि आपको इसमें देखो इस आर की वैल्यू को ज्ञात करना है आपको, ठीक है, आर आपको निकालना था ना, तो आर को आप अलग कर लो। तो यहाँ से देखो ये जो पूरा सूत्र आपका बन के आएगा वो निकलेगा आर बराबर हो जाएगा यहाँ पर पी वी बटे पी वी एम बटे यहाँ पर हो जाता है डब्ल्यू टी, ये सूत्र बनता है। अब इस सूत्र में ये सारी वैल्यू आपके पास जो दी गई हैं इनको रख दो आप लोग। तो चलिए फिर रखते हैं यहाँ पर, यहाँ से जब रखना स्टार्ट करोगे तो आर बराबर पी का मान कितना दिया है आपके पास, तीन दशमलव दो देखो दिया है, तीन दशमलव दो गुणे भी कितना दिया है आपके पास एक लीटर, तो इसको रखो यहाँ पर एक गुणे टी कितना दिया भाई, टी का मान है आपके पास दो सौ तिरानवे केल्विन, तो यहाँ पर रख दो आप लोग दो सौ तिरानवे, ठीक है, होल अपान यहाँ पर डब्लू का मान कितना भैया, तो डब्लू का मान देख सकते हो 45 ग्राम दिया है, है ना, तो रखो 45 गुणे टी कितना है भाई, टी का मान सॉरी हमने कुछ गलती करी है क्या, टी का मान आपका दो सौ तिरानवे है, टी आपका देखो नीचे है, इसमें हमने यहाँ पर एम की जगह पर रख दिया इस वैल्यू को, ठीक है, तो इसको ध्यान देना यहाँ पर ये वैल्यू नहीं रहेगी इतनी, यहाँ पर आपको रखना है एम का मान, एम का मान कितना है तो आपका तीन सौ बयालीस है, है ना, तीन सौ बयालीस, और यहाँ पर टी की जगह पर दो सौ कितना है तिरानवे, इस तरीके से वैल्यू को आपको रखना है। अब देखो जब आप लोग इसको काटोगे तो यहाँ पर आपको आ, कुछ वैल्यू को ध्यान देना पड़ेगा। कैसे, जैसे 45 है, 45 को आप सीधे 9 से काट दो, 9 पैना पैंतालीस, और ऊपर वाला ये 342 है, इसको भी आप लोग काटो तो कितना हो जाएगा, 9 का भाग इसमें दो तो नौ तिया सत्ताईस, और कितना बचेगा चार तीन सात, ये हो जाएगा आपका बहत्तर, नौ अठा बहत्तर, अड़तीस बचा, इसको काट दिए, ठीक है। और यहाँ पर अड़तीस गुणे, अब ये तीन दशमलव दो है तो इसको यहाँ पर एक जो है दस का गुणा नीचे करा लो तो ये बत्तीस हो जाएगा, तो बत्तीस गुणे अड़तीस जब कर दोगे तो यहाँ पर आर बराबर देखो बत्तीस गुणे अड़तीस, क्योंकि यहाँ पर दस हमने ले लिया तो ये दशमलव मुक्त हो गया, तो यहाँ पर ये जो आपका वैल्यू हो जाएगा ये हो जाएगा बारह सौ सोलह और बटे यहाँ पर ये पाँच बचा है और ये दो सौ तिरानवे है, तो पाँच और यहाँ पर दो सौ तिरानवे और ये दस, जब इन तीनों का गुणा कराओगे तो ये आपका हो जाएगा चौदह हजार छः सौ पचास। मैं आपको जल्दी से यहाँ पर करा दूं, इसलिए मैंने गुणा आपको पहले से ही करा रखा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा, और जब इन दोनों को आप लोग काटोगे तो यहाँ पर जो आर का मान निकल के आएगा वो लगभग आएगा जीरो दशमलव जीरो आठ तीन एक, ठीक है। इसका मात्रक क्या होगा भाई, तो इसका मात्रक याद रखिएगा हो जाएगा लीटर एटीएम यानी एटमॉस्फेयर वायुमंडल बोल सकते हो, और यहाँ पर हो जाएगा कैल, केल्विन इनवर्स, और यहाँ पर लिख देना मोल इनवर्स ऐसे। तो ये जो वैल्यू निकल के आई है पूरी, ये आपका आर का क्या है मान है, इतना वैल्यू, ठीक है। ये जो वैल्यू लिखा है, ठीक है, ये वैल्यू क्या है, आर का मान है, इतना निकाल निकाल के आपको लाना था इस वाले क्वेश्चन में। तो बताओ अब यहाँ पर कहीं आपको ऐसा है कि समझ में ना आया हो, बिल्कुल समझ में आया होगा, जो वैल्यू दी गई थी वही हमने रखा है और वही निकाला है भैया, ठीक है। अब यहाँ से अगला प्रश्न देखिए आपके सामने आता है सेकंड नंबर, खा नंबर। इसमें भाई कह रहा है क्वेश्चन कि दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर जीरो दशमलव दो जीरो मोल केसीएल, पोटेशियम क्लोराइड इसे बोलेंगे, है ना। तो केसीएल विलयन की कह रहा है चालकता की क्या है आ, दी गई यहाँ पर जीरो दशमलव जीरो दो चार आठ सीमेंस सेंटीमीटर इनवर्स है। तो इसकी मोलर चालकता की गणना करनी है। देखो यहाँ पर ये चीज आपको समझ में आ गई कि क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि मोलर चालकता हमें निकालनी है, ठीक है ना। तो चलिए फिर मोलर चालकता मैं आपको निकाल करके बेहतरीन तरीके से बताता हूँ, ध्यान से आप लोग समझिएगा बस क्वेश्चन को, और जैसा मैं करता जाऊँ आपको वैसे ही करना है। और आपसे आप अब से जो है आपको रेगुलर ऐसे ही वीडियो मिलने वाली है, बेहतरीन तरीके से हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन मिलेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दिया गया भाई आ, कितना जीरो दशमलव दो जीरो मोल केसीएल विलयन की चालकता, तो ये आपका एम का मान दिया है, ठीक है। तो यहां से हम लोग करते हैं इसको हल, ठीक है। तो एम का मान दिया है जीरो दशमलव दो जीरो, ठीक है, दो जीरो मोल ऐसे। और इसी में आपका यहाँ पर क्या है, विलयन की चालकता कितनी दी गई है, देखो यहाँ पर विलयन की चालकता यानी के, तो के का मान दिया है आपके पास जीरो दशमलव दो जीरो चार आठ, है ना, दो जीरो दशमलव जीरो दो चार आठ सीमेंस सेंटीमीटर इनवर्स इतना दिया है ये, ठीक है। और इसके बाद मोलर चालकता ज्ञात करनी है, तो मोलर चालकता देखो जो होता है ये, इसको हम लोग लैम्डा एम से व्यक्त करते हैं इस तरीके से, जो हमको ज्ञात करनी है इस प्रश्न में मोलर चालकता, लैम्डा एम का मान हमें निकालना है। तो इसमें अब देखो सूत्र हमारा क्या लगेगा, सूत्र भाई सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, Chemistry हो या फिजिक्स हो। तो सूत्र आपका होता है लैम्डा एम इक्वल टू, याद रखना, के इंटू हंड्रेड सॉरी थाउजेंड, एक हजार बटे यहाँ पर होता है एम, ये सूत्र होता है, ठीक है। तो इसको आप लोग को जो है ये सूत्र को याद रखना है, जो कि आपके सामने यहाँ पर लैम्डा एम का दिया गया है, ठीक है। अब चलिए क्या करेंगे हम लोग, इस वैल्यू को यहाँ पर रखेंगे, ठीक है ना। तो वैल्यू को रखते हैं, देखो Lambda M equal to K का मान कितना दिया है, ये आपके सामने दिया है zero point two four eight into कितना है, जीरो पॉइंट जीरो, यहाँ पर जीरो लगा था सामने, zero point zero two four eight into hundred, sorry thousand, एक हजार, ठीक है, एक हजार ऊपर हो गया, बटे यम का मान कितना है देखो इसमें, तो जीरो दशमलव दो जीरो है ना, ऐसे दिया है ये। तो क्या करोगे आप, जीरो दशमलव दो जीरो इसको रखोगे। अब देखो यहां पर दशमलव मुक्त कराने के लिए मैं कुछ चीजें आपको बताता हूं। जैसे नीचे आपको क्या है जीरो दशमलव दो जीरो, तो इसके लिए अगर आप ऊपर सौ का गुणा करा दोगे तो ये दशमलव नीचे वाले का हट जाएगा। ऐसे ऊपर वाले में देखो एक यहाँ पर है, ये एक है ना जीरो, तो इसमें हंड्रेड करो, देखिए एक रखे, फिर इसके बाद एक दो तीन चार, चार जीरो आपको लगा देना है यहाँ पर इस तरीके से, चार जीरो यहाँ पर लगा देना है, तो दोनों जो है ऊपर और नीचे के दशमलव गायब हो जाएंगे, ठीक है ना। अब जब ये गायब हो जाते हैं तो यहाँ पर देखो लैम्डा एम इक्वल टू आ जाएगा, ऊपर वाला 248 गुना बचा, और यहाँ पर ये इसके तीन जीरो और ये दो जीरो इसके, तो यानी इसके हो गए पूरे पाँच जीरो, ठीक है। तो ये पूरे पाँच ऊपर वाले के हो गए, नीचे बीस गुणे इसका जो है कितना, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है ना, तो यहाँ पर चार। तो अब देखो इसको पूरा आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पर चार जीरो इसके हो गए और एक इसका कैंसिल हुआ, तो ये कट गया ना पूरे पाँच के पाँच जीरो। लैम्डा एम बराबर कितना बचेगा, लैम्डा एम इक्वल टू हो जाएगा दो सौ अड़तालीस बटे दो, तो काटेंगे तो हम लोग यहाँ पर इसको तो कितना हो जाएगा एक सौ चौबीस, है ना, एक सौ चौबीस आपका मोलर चालकता इसमें आ गई, एक सौ चौबीस और सीमेंस सेंटीमीटर स्क्वायर और मोल इनवर्स इसका मात्रक। तो ये वैल्यू आपको जो है यहाँ पर लैम्डा एम का प्राप्त हो गया एक सौ चौबीस centi siemens centimetre square mole inverse, जो कि आपको निकालना था, ठीक है ना। तो बताओ अब यहाँ से कंप्लीट आपको समझ में आ गया, इतनी वैल्यू आपको यहाँ पर रख करके और इसको कैलकुलेट करके पूरा निकालना था। तो खा नंबर क्वेश्चन यहाँ से समाप्त होता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, देखो क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है भाई कि शून्य कोटि की अभिक्रिया के वेग तथा वेग स्थिरांक के मात्रक लिखिए। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग और वेग स्थिरांक का मात्रक कैसे लिखते हैं, देखो यहाँ पर, तो इसके लिए याद रखना आपका शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए यहाँ पर होता है, यहाँ पर d x upon d t equal to K, और वेग स्थिरांक के लिए यहाँ पर क्या कर सकते हो, शून्य कोटि की अभिक्रिया में एक पावर जीरो ऐसे होता है। अब देखो जब इसका आप लोग वेग स्थिरांक का मात्रक निकालते हो तो यहाँ पर याद रखना इसमें इस तरीके से निकाला जाता है, मोल, ठीक है, मोल और इसका जो यहाँ पर होता है वैल्यू वन माइनस एन, अभी बताएंगे एन का मतलब क्या है, और इसमें एल यानी लीटर में एन माइनस वन इसकी पावर होती है, और सेकंड यानी समय में सेकंड ले सकते हो या मिनट, तो इसमें इनवर्स होता है इस तरीके से। अब देखो कह रहा है कि शून्य कोटि की अभिक्रिया, तो शून्य कोटि मतलब कि एन का मान कितना, जीरो है ना, यही ना हुआ। अगर प्रथम कोटि कहेगा तो एन का मान कितना हो जाएगा, एक। तो भाई शून्य कोटि कह रहा है तो मतलब एन का वैल्यू जीरो लेना है, तो जहां जहां एन है आपको इसमें जहां जहां एन दिख रहा है उसमें जीरो रख देना है आपको, बस इतना करना। तो मोल और देखो वन माइनस कितना हो जाएगा, एन की जगह पर जीरो, यहाँ पर लीटर एन की जगह पर जीरो, फिर क्या माइनस वन, फिर आपको यहाँ पर सेकंड में आना है तो यहाँ पर सेकंड इनवर्स ही है। तो इसका ये रूप निकल के आ गया, देखो मोल, ठीक है, मोल इनवर्स सॉरी वन का पावर तो मोल ही रहेगा, यहाँ पर चेंज होगा, लीटर में जीरो माइनस वन है तो यहाँ पर जीरो माइनस वन में माइनस का वन बचेगा, और ये क्या हो जाएगा, सेकेंड इनवर्स हो जाएगा। तो कितना इसका भाई मात्रक निकल के आ रहा है देख सकते हो आप लोग, बोलेंगे निकल के आ रहा है भैया mole litre inverse second inverse इस तरीके से। तो ये जो निकल के आया है ये होता है प्रथम शून्य कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का क्या मात्रक या इसका इस तरीके से यूनिट। इतना आपको निकालना था इसमें, ठीक है ना। तो अब क्लियर है कैसे निकालना है, ये वाला चीज आपको याद रखना जो यहाँ पर बताई गई इसमें ये जो पावर लगी है, एन का मतलब होता है आपका जो है कितने कोटि की है, जैसे कि शून्य कोटि की तो हमने एन का मान जीरो ले लिया, प्रथम कोटि की होती तो इसे एन का मान हम एक लेते, ऐसे करना है, ठीक है। तो ये आपका ग नंबर का क्वेश्चन यहाँ से पूरा कंप्लीट हो जाता है। अगला प्रश्न है भाई, कह रहा है कि आईयूपीएसी निकालिए। आईयूपीएसी देखिएगा कैसे निकालना है, काफी इंपॉर्टेंट है। इसकी पहले मैं आपको फर्स्ट नंबर की संरचना बना के दिखाता हूं। देखो इसमें संरचना है जो कैसे बनेगी, जैसे यहाँ पर क्या है सी एच थ्री है, फिर क्या सी एच है, फिर सी एच थ्री है, फिर सी एच टू है, फिर सी एच टू है और फिर क्या है सी एच ओ है, ठीक है। सी एच ओ जो होता है वो एल्डिहाइड ग्रुप होता है। इसकी जो संरचना है वो इस तरीके से बनानी है। देखो पहले क्या जुड़ा है, सी एच थ्री है ऐसे, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर सी एच, फिर क्या C H three, methyl group यहाँ पर अटैच है तो इसमें आप कर दो यहाँ पर सी एच थ्री, ये मेथिल ग्रुप अटैच हो गया, फिर क्या है सी एच टू, ठीक है। पुनः से आप क्या करोगे यहाँ पर फिर से सी एच टू जुड़ा है तो आप इसमें पुनः सी एच टू जो है ऐड कर दोगे, ठीक है, इसी में। फिर क्या है यहाँ पर सी एच टू कर दो, फिर क्या जुड़ा है इसमें सी एच ओ। अब यहाँ पर क्रियात्मक समूह पहले गिनती करो किधर से नजदीक पड़ रहा है, तो जैसे आप यहाँ पर सी एच ओ जो है इधर से अटैच है तो इसको एक मानोगे, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर क्या पांच, ऐसे इसकी संख्या गिनोगे। तो अब देखो यहाँ पर पहली बात देखो देखना यह है कि मेथिल कितने नंबर पर पड़ रहा है। तो देखो एक दो तीन चार, चार नंबर पर सी एच थ्री अटैच है, है ना। यहाँ पर देखोगे अगर चार नंबर पर क्या है मेथिल ग्रुप अटैच है। तो पहले इसका नाम लिखने के लिए क्या करोगे आप लोग, यहाँ पर, यहाँ पर लिखना फोर मेथिल, चौथे नंबर पर मेथिल अटैच है तो इसलिए फोर मेथिल लिखना पड़ेगा, ठीक है, फोर मेथिल लिखोगे आप लोग इस तरीके से। अब यहाँ पर इसके कार्बन की संख्या गिनो तो देखो एक कार्बन है ना, यहाँ पर ये सी, एक कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा। पांचवें नंबर पर क्या आता है भाई? पेंटेन आता है। पांच कार्बन यहाँ पर टोटल जुड़े हैं इसमें, देखो इस तरीके से, है ना, पांच। तो पांचवें नंबर पर आता है पेंटेन, और सी एच ओ है, इसके लिए आप क्या जोड़ते हो एल्डिहाइड के लिए? अल जोड़ते हो। तो इसका जो नाम बनेगा वो हो जाएगा फोर मेथिल पेंटेन, और अल जोड़ना है इसलिए हो जाएगा पेंटेनल, ठीक है ना, पेंटेनल। तो ये आपका इस वाले यौगिक का, पहले वाले यौगिक का क्या हो जाएगा, नाम हो जाएगा फोर मेथिल पेंटेनल। तो क्लियर है, अब तो आपको समझ में आ गया होगा इसका आईयूपीएसी। जैसे इसी प्रकार से सेकंड नंबर पर है, इसी को देख लो आप लोग, यहां पर है C H three C O और क्या है सी ओ, इस तरीके से इसमें कीटोन ग्रुप अटैच है। तो चलिए इसकी मैं संरचना बना के आपको दिखाता हूं, फिर आप लोग बहुत बेहतरीन तरीके से समझ जाओगे। देखो यहां से लिखना सी एच थ्री ऐसे है, ठीक है, और इसी में आपका फिर क्या है सीओ ग्रुप अटैच है। तो यहाँ पर सी और ओ जो ऑक्सीजन है यहाँ पर ये डबल बॉन्ड के साथ जुड़ता है इसमें, तो ओ आपका ऊपर अटैच हो गया। फिर सिंगल बॉन्ड, फिर क्या सी एच थ्री है, फिर इसी में क्या है फिर सी ओ यहाँ पर अटैच है, तो जोड़ दो आप लोग सी और डबल बॉन्ड के साथ ओ यहाँ पर जोड़ दो, फिर क्या है सी एच थ्री, ऐसे है ये। अब देखो इसका आप लोग करोगे नाम आ, करने से पहले गिनती, तो यहां से लिखना ये एक हो गया, ये दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, टोटल कितने हो गए यहाँ पर पांच आपके यहाँ पर आपके कार्बन अटैच है इसमें, ठीक है, टोटल। अब देखो पांच जब कार्बन अटैच हो गए तो अब क्या करोगे आप लोग, गिनोगे कि किधर से पहले आपका जो यहाँ पर नामकरण है उसमें क्रियात्मक समूह किधर से नजदीक है। तो अगर इधर से आप गिनती करोगे तो यहाँ से भी आपका दो नंबर पर कीटोन अटैच है सीओ, और इधर से गिनती करोगे तो यहाँ से भी आपका दूसरे नंबर पर क्या है सीओ अटैच है। तो दोनों तरफ से बराबर, तो चाहे जिधर से भी लिखना शुरू करें एक ही बात है। पांच कार्बन है तो पांच के लिए आप पहले लिखोगे पेंटेन, तो यहाँ पर इसका देखो नाम लिखते हैं यहाँ से, यहाँ पर इसका हो जाएगा पेंटेन, ठीक है ना, पेंटेन हुआ। अब कितने कितने नंबर पर भाई आपका सीओ ग्रुप अटैच है, तो एक हमारा बोलेंगे भैया दूसरे नंबर पर और एक हमारा चौथे नंबर पर। तो दूसरा और चौथे को क्या लिखोगे यहाँ पर टू कामा फोर। कितने अटैच हैं, तो दो अटैच हैं, एक आपका ये वाला अटैच है, ठीक है ना, एक आपका ये अटैच है और एक आपका ये अटैच है, दो अटैच है तो हम लोग दो को डाई लिखेंगे, तो टू फोर लिखने के बाद लिखना है डाई, सॉरी यहाँ पर यार कौन सा हो गया पेन हमारा, हाँ आप देखना, तो टू फोर लिखने के बाद लिखना है आपको डाई, ठीक है ना, डाई, और क्या अटैच है सी ओ, सी ओ को क्या बोलते हैं, ओन बोलते हैं, ठीक है, आईयूपीएसी में, तो डाई ओन आपको ऐसे लिख देना है। तो ये जो बन के आया है पेंटेन भैया टू फोर डाई ओन, ये आपका दूसरे वाले यौगिक का आईयूपीएसी है। ऐसे करना होता है हमें आईयूपीएसी नाम। तो I hope भाई आपको आ गया होगा, ठीक है ना, अब कहीं डाउट तो नहीं है, अब आराम से कर लोगे, कहीं दिक्कत है स्क्रीनशॉट मार लो, आपके ही लिए है सारी चीज़ें, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से हम लोग यहाँ पर कराते रहेंगे आपको रेगुलर। तो चलिए अब यहाँ से आते हैं भाई अगले क्वेश्चन पर, ठीक है ना।
अब देखिएगा तीसरा नंबर का क्वेश्चन, तीसरे में भाई का नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक गैसीय अभिक्रिया के वेग को आधा किया जाता है जबकि पात्र का आयतन दोगुना किया जाता है, तो अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करना है। देखो क्या क्या चीजें यहां पर आपसे करा रहा है, वो चीज आपको समझना पड़ेगा। पहले कह रहा है कि कोई एक गैसीय अभिक्रिया है जिसका वेग क्या किया जाता है, आधा किया जाता है, ठीक है, वेग को क्या कर दिया जाता है, आधा किया जाता है। फिर कह रहा है आपसे कि उसी पात्र में आयतन को दो गुना कर दिया जाता है। तो दो चीजें यहाँ पर समझ में आ रही हैं। चलिए फिर यहाँ पर पहले हम लोग अभिक्रिया का वेग और जो उसका आयतन है उसको लिखते हैं अच्छे तरीके से, क्या होता है आखिरकार, इसको लिखा कैसे जाता है। तो देखो दो अभिक्रिया हैं, तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें एक को पहले आर वन मान लेते हैं, इसका वेग आर वन इक्वल टू हम लिख देते हैं के, और इसका क्या है, इसको हम लोग मान लेते हैं इसका ए वन, ठीक है, एक को ए वन क्योंकि इसमें आर वन माने, तो इसको हम लोग मान लेंगे समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब एक, एक को हम लोग are to मान लेंगे इसी तरीके से, are two equal to यहाँ पर हो जाएगा के, और इसको भाई are to को हम लोग यहाँ पर तो इसलिए ए टू कर देंगे यहाँ पर, तो ये हो जाएगा हमारा क्या, समीकरण नंबर दो, यानी कि दूसरा समीकरण, ठीक है। दो समीकरण हमने इसमें बना लिए हैं और अभिक्रिया की कोटि हमें ज्ञात करनी है, हमें पता नहीं है कि कौन सी कोटि की अभिक्रिया, देख लो कह रहा ना कोटि ज्ञात करो, तो इसके लिए हमें अगर ज्ञात नहीं है तो हम लोग पावर में क्या लगाएंगे, एन लगा देंगे, क्योंकि एन का ही मान हमें ज्ञात करना है, और एन का मान मान लो जीरो आएगा तो शून्य कोटि की अभिक्रिया हो जाएगी, और अगर एन का मान मान लो कि अगर एक आएगा तो हमारी प्रथम कोटि की अभिक्रिया हो जाएगी, ठीक है। इतना आपको याद रखना है, एन आपका पावर है और ये कोटि बताएगा। चलिए अब यहां से स्टार्ट होता है मेन खेल। अब क्वेश्चन को समझना कहला, पहले कह रहा है कि वेग को करना है भाई आधा, मतलब प्रश्नानुसार हम लोग यहां पर कर सकते हैं, वेग को करना है आधा। तो यहां से आप समझिएगा are two equal to आप कर सकते हो, कह सकते हो, क्या कर सकते हो, R two equal to R one by two. आपको वेग को आधा करना है, आधा मतलब आर वन को आधा, देख सकते हो यहाँ पर टू का हम लोग डिवाइड कर दिए, तो ये एक अवस्था बनी। फिर कह रहा है कि आयतन को करना है दो गुना, आयतन को क्या करना है, दो गुना कर देना है, तो कॉमा लगा के यहां से ए टू जो है, ये जो आयतन दिया गया है ए वन ए टू यहाँ पर इनको आधा करते हैं तो यहाँ पर बन जाएगा आपका ए वन इक्वल टू क्या हो जाएगा दो ए टू। ये आपका क्या हो गया, दो गुना हो गया, क्योंकि यहाँ पर दो गुना बोला था और एक में आधा करने के लिए बोला था, ठीक है। तो ये दो चीजें हमारी यहाँ पर निकल के जो है आ चुकी हैं, ये जो कि आपके सामने हाईलाइट है। अब देखिएगा इसके बाद आगे जो है स्टेप बहुत आसान हो जाएगा, आगे क्या करना है, यहां पर आपको लिखना है समीकरण।
जो मैं लिख रहा हूं वही आपको लिखना है। समीकरण एक में, एक में समीकरण एक में समीकरण दो का क्या करना भाई, भाग कर देना है। भाग करने पर, ठीक है, कराने पर या करने पर, ऐसे समीकरण एक में समीकरण दो का भाग देने पर, इतना भी लिख सकते हो। तो एक और दो दोनों सामने हैं आपके सामने। पहला वाला देखो, पहला वाला क्या है आर वन, और दूसरा वाला क्या है, क्योंकि दूसरे का भाग करना है तो बटे में हो जाएगा are two equal to क्या हो जाएगा के, और पहले वाले में क्या है ब्रैकेट के अंदर ए वन के पावर एन, ठीक है, ऐसे पावर में क्या भाई एन है, पावर में लिखना है आपको इसमें एन, ऐसे बटे में क्या है इधर का भी भाई यहाँ पर के और यहाँ पर ए टू है, ठीक है, ए टू और पावर में क्या है एन, ऐसे हो जाएगा समीकरण एक में दो का भाग देने पर, ठीक है, इतना क्लियर है। अब आओ यहां से समझना थोड़ा सा, देखो आर वन आपका वही रहेगा, आर वन जो है ऐसे ही रहने वाला है। Are to की जगह पर ये वैल्यू देखो, are to बराबर आर वन बटे are to है, तो क्या करो are to की जगह पर आर वन बटे टू लिख दो। तो आर वन बटे, अब यहाँ पर are to की जगह पर इस वाली वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दो। तो जब यहाँ पर रखोगे तो यहाँ पर आर वन और जो बटेगा टू है वो ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसमें गुणे में टू पहुंच गया, इक्वल टू इधर आओ, इधर देखोगे अगर तो आपका के से जो के है वो कैंसिल हो रहा है, दोनों बराबर है, के से के कैंसिल हुआ, ऊपर आपका केवल और केवल क्या बच रहा है, यहाँ पर ऊपर बच रहा है ए वन, ठीक है, ए वन बच रहा है, और नीचे क्या बच रहा है, इसमें पावर एन की ही रहेगी। नीचे अगर आपका क्या बच रहा है तो ए वन इक्वल टू आपका क्या है टू ए टू है, A one equal to two A two है। तो आप चाहो तो डायरेक्ट ए वन की जगह पर टू ए टू लिख सकते हो। तो हम लोग क्या करते हैं डायरेक्ट लिख देते हैं, इसको हटा देते हैं यहाँ से, और डायरेक्ट क्या करते हैं यहाँ पर ए वन की जगह पर इसकी जगह पर क्या लिख देते हैं, इस वैल्यू को उठा करके रख देते हैं यहाँ से इसकी जगह पर ऐसे। A one equal to two A two है तो यहाँ पर लिख देंगे टू ए टू पावर कितना है भाई एन का ही रहेगा पावर, है ना, होल अपन क्या है ए टू ये रहेगा और इसका भी पावर एन का। तो ए टू से ए टू कैंसिल बचा क्या टू, तो यहाँ पर देखना आप लोग इसमें आर वन से आर वन कैंसिल बचा दो, दो इक्वल टू क्या बचेगा इधर टू, और पावर में कितना है एन, तो पावर इसकी एक और इसकी जो है एन। तो आपको लिखना क्या है, क्योंकि दो में कोई घात नहीं लगी तो हम मान लेते हैं कि एक ही घात है, तो क्या लिखेंगे आप लोग, आधार दोनों के समान है, इसका भी आधार दो है और इसका भी आधार दो है, तो लिखेंगे आप लोग आधार समान है, आधार क्या है बेस यानी समान है, आधार समान है यानी बराबर है, आधार समान है तब क्या करते हैं घातों की तुलना कर देते हैं। तब घातों की हम लोग क्या करेंगे, घातों की तुलना, घातों की तुलना करने पर, ठीक है, घातों की हम लोग करते हैं तुलना। तो देखो घातों की जब तुलना होगी तो एक घात आपके पास एक है और एक घात एन है, तो एन बराबर क्या निकल के आ रहा है भैया, एन बराबर बोलेंगे भैया एक निकल के आ रहा है जब हम घातों की तुलना कर देते हैं। तो यहाँ से एन का मान हमारे पास क्या आया, एक। अगर हमारे पास एन का मान निकल के एक आ चुका है तो हम लोग समझ ना गए कि भैया हमें यही तो निकालना था। मैंने शुरू में ही आपको बताया था कि आपको एन का मान ही ज्ञात करना है और जो एन का वैल्यू निकल के आएगा वही आपको बताएगा क्या, कोटि बताएगा, है ना। जो हमारे पास एन का मान निकल के आता है वही कोटि बताता। तो हमारे पास एन का मान क्या निकल के आ गया, एक। तो हम क्या समझ गए कि जो अभिक्रिया है वो किस कोटि की होगी, तो बोलेंगे भैया प्रथम कोटि की होगी। और यही तो क्वेश्चन पूछ रहा था आपसे कि अभिक्रिया की कोटि बताओ, तो प्रथम कोटि की जो है अभिक्रिया होगी, ये याद रखना। इस तरीके से आपको यहाँ पर ज्ञात करना था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन समझ में आया ना आपको। ये आपका तीसरा जो क्वेश्चन है इसमें अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करने के लिए बोला था, तो हमारी प्रथम कोटि की अभिक्रिया आ चुकी है जो कि आपके सामने मैंने सॉल्व कर दिया। अगला प्रश्न देखो खा नंबर, संक्रमण धातुओं की दो विशेषताएं लिखिए। उत्तर यहाँ से है, पहले देखो मैंने दो विशेषताएं पूछा था क्वेश्चन में, मैंने काफी सारी लिख ली है, जो आपको बेहतर लगे आप उसको तैयार कर सकते हो। संक्रमण धातुएं आवर्त सारणी के मध्य में समूह तीन से बारह में आती हैं, है ना, तीन से बारह तक। सेकेंड पॉइंट है, इनमें समूह एक और दो की धातुओं की तुलना में ज़्यादा गलनांक और क्वथनांक होता है। अगला यहाँ पर है, इनका घनत्व भी समूह एक और दो की धातुओं से ज़्यादा होता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा आप लोग लिख लो, ये उत्कृष्ट उष्मा और बिजली के कंडक्टर होती हैं, ठीक है। चालक, कंडक्टर का मतलब चालक। इनमें उच्च तन्य शक्ति और लचीलापन और अर्ध आघात वर्धनीयता। आघात वर्धनीयता का मतलब क्या होता है, जिसको हम लोग लंबा कर दे, खींच खींच करके लंबा कर दे, जैसे कि तार बनाए जाते हैं ना, तो ये होता है आघात वर्धनीयता। अगला क्या है, ये धात्विक चमक वाली होती हैं। और लास्ट है ये कठोर और सख्त यानी मजबूत होती हैं। तो टोटल यहाँ पर देख सकते हो आपके पास एक दो तीन चार पाँच छः सात, जो भी बेहतर लगे आप लोग वो लिख सकते हो। दो पूछा था हमने, सात बता दिया, ठीक है। तो इतना कर लीजिएगा। अगला भाई क्वेश्चन आपके सामने आता है, देखो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन के अंतर्गत ही है और इसमें पूछ रहा है रिएक्शन में क्या कह रहा है, देखिएगा, समझने का प्रयास कर लेंगे। यहाँ पर गा नंबर का कह रहा है कि निम्नलिखित अभिक्रिया में ए और बी के पहचान कर बताइए कि ए और बी क्या होंगे। देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे ए और बी में एक आपका ए हो गया और एक बी, यहाँ पर आपके सामने ए यहाँ पर है और बी यहाँ पर है। ये आपका रिएक्शन जो इसमें हम लोग करा रहे हैं पी टू ओ फाइव के साथ गर्म कर रहे हैं इसको, तो ए की जगह पर क्या बनेगा ये बताना है। फिर आप लोग अपचयन कर रहे हैं फोर एच यानी हाइड्रोजन के साथ, तो बी की जगह पर क्या बनेगा ये आपको पूछ रहा है। इस तरीके से क्वेश्चन boardexam में आता है। तो चलिए इसको हम लोग करते हैं, यहाँ पर समझने का प्रयास करिएगा।
रिएक्शन किसके साथ हो रही है भाई? रिएक्शन हो रही है, यहाँ से लिख लेंगे C H three C O N H two, gives two क्या है, यहाँ पर दिया है पी टू ओ फाइव, इसके साथ गर्म करेंगे तो एक जगह पर देखो क्या बनेगा, एक ही जगह पर बनता है C H three C N, methyl cyanide बनता है C H three C N, ठीक है। एक ही जगह पर यहाँ पर ये आ चुका है ये वाला यौगिक। अब पुनः से यहाँ से रिएक्शन कराते हैं किसके साथ भाई साहब, तो फोर ओ एच यानी इसका अपचयन करते हैं एस एन और एच सी एल की उपस्थिति में। तो बी की जगह पर क्या आएगा, तो बी की जगह पर जो आता है उसको हम लोग यहाँ से लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे क्या बनेगा भाई, तो यहाँ पर बनता है मेथिल एमीन यानी कि C two H five N H two, ठीक है, ये बनता है। तो देखो एच की ए की जगह पर जो बना है वो क्या है, एच की जगह पर C H three N C N बना है, और बी की जगह पर क्या बना है, तो बी की जगह पर सी टू एच फाइव और एन एच टू यानी कि मेथिल एमीन बना है। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो मेथिल एमीन को C H three C H two और एन एच टू, इस तरीके से भी लिख सकते हो। कंफ्यूज मत होना कि भैया दूसरी तरीके से बता दिए क्या, तो दोनों एक ही है, ठीक है। ए और बी की जगह पर आपके सामने यौगिक आ चुके हैं जो जो बन रहे हैं, ठीक है। तो अब ये क्लियर है ये वाला रिएक्शन कैसे करना होता है और किस तरीके से आता है बोर्ड एग्जाम में। चलिए यहां से अब आपका आता है अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट प्रश्न यहां पर है, न्यूक्लिक अम्ल क्या है और इसके दो महत्वपूर्ण कार्य लिखिए। न्यूक्लिक अम्ल के देखिएगा यहां से आंसर आपको देखे मिल रहा है। इससे न्यूक्लिक अम्ल होता क्या है, न्यूक्लिक अम्ल एसिड प्रकृति में पाए जाने वाले रासायनिक यौगिक हैं, ठीक है ना। वे कोशिकाओं में सूचना ले जाते हैं और आनुवांशिक सामग्री बनाते हैं, ठीक है। ये सभी एस, एसिड सभी जीवित जीव चीज़ों में बहुत आम है, जहां वे पृथ्वी पर हर जीवन रूप जीवन रूप की हर जीवित कोशिका में से सूचना बनाते हैं और उसे एनकोड कहते हैं या करते हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखना इसके कार्य पूछा है, महत्वपूर्ण कार्य कह रहा है ना, दो महत्वपूर्ण कार्य। तो कार्यों में देखेंगे यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट, न्यूक्लिक एसिड का एक प्रमुख कार्य है जीनोमिक जानकारी का भंडारण और अभिव्यक्तियां शामिल है। डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड यानी जो आपका डीएनए होता है, है ना, या डीएनए कोशिकाओं को प्रोटीन बनाने के लिए आवश्यक जानकारी को एनकोड करता है। इस तरीके से यहां से आपका न्यूक्लिक अम्ल जो है ये जो समाप्त हो जाता है क्वेश्चन आपका, ठीक है। तो घा नंबर का प्रश्न का आंसर आपका ये पूरा क्वेश्चन का आंसर है आपके सामने, पूरा आप लोग समझ सकते हो, या आप लोग स्क्रीनशॉट भी कर लिया करो अगर आपको कहीं पर डाउट रहता है या समझ में नहीं आता है, ठीक है। अगर स्क्रीनशॉट कर लोगे तो और भी बेहतर रहेगा आपके लिए। चलिए तो यहाँ से अब ये क्वेश्चन समाप्त है और स्टार्ट होता है आपका यहाँ से एक चौथा प्रश्न। चौथे प्रश्न के अंतर्गत एक बहुत ज़्यादा numerical इंपॉर्टेंट दिया गया है, जो कि मैंने हमेशा से कहा है कि इस टाइप का क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आता है। देखना प्रश्न कह रहा है, किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया अभिक्रिया के लिए सिद्ध कीजिए, प्रूफ करने वाला क्वेश्चन है, सिद्ध करना है आपको कि तीन बटा चार भाग अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगा जो समय है उसकी अर्ध आयु काल का दो गुना होता है, ठीक है ना, डबल होता है। ये आपको करना है भैया सिद्ध, ठीक है। चलिए तो अब ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन सा प्रश्न हमारे सामने फंस चुका है और इसको मैं आपको बताता हूं कैसे करना है। देखो यहां से हल करते हैं, ठीक है ना, मेरे साथ बने रहिएगा। इसमें सबसे पहले प्रथम कोटि की अभिक्रिया की बात कर रहा है ना, सबसे पहला पॉइंट हम लोग इसी को पकड़ेंगे, प्रथम कोटि की अभिक्रिया। अब प्रथम कोटि की जो अभिक्रिया होती है इसके वेग स्थिरांक का व्यंजक का जो हमारा वेग स्थिरांक का फॉर्मूला आया था, सूत्र आया था, वो क्या होता है ये तो आपको पता होगा। तो चलिए प्रथम कोटि अभिक्रिया का वेग समीकरण जो होता है के बराबर, यहाँ पर लिखेंगे हम लोग, सॉरी के इक्वल टू होता है के बराबर two point three zero three upon T, यानी टी क्या है भाई टाइम, लॉग और इसका बेस होता है दस का आधार, ठीक है, A upon A minus X, इस तरीके से ये क्या है भाई सूत्र है, ठीक है ना, क्या है ये सूत्र है प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग समीकरण। अब ए जो होता है वो आपका यहाँ पर प्रारंभिक सांद्रता होती है और जो ए माइनस एक्स होता है ये टी समय पश्चात की बची हुई सांद्रता होती है। तो इन चीजों को समझ लीजिएगा, ठीक है। अब यहां से क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है प्रश्न कि जब आपकी प्रारंभिक सांद्रता हंड्रेड होगी, भाई आपको पता है कि कोई अभिक्रिया जब शुरू नहीं होती है तो उसका जो ए होगा वो हंड्रेड ही तो रहेगा, और जब जितना ज़्यादा टाइम लगता जाएगा, टाइम बीतता जाएगा, उतना जो है इसमें कमी आती जाएगी, यानी ये कम होता जाएगा, सौ में से मान लो नब्बे पंचानवे जो भी है वो कमी आती जाएगी। तो यहाँ से आपको पहली स्थिति ये माननी है, पहली स्थिति जब आपका प्रारंभिक सांद्रता, मान लेते हैं कि माना माना प्रारंभिक सांद्रता, प्रारंभिक सांद्रता क्या है, सौ है, सौ है। जब प्रारंभिक सांद्रता सौ है तो आपको पता है, कह रहा है कि तीन बटा चार अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगा समय अर्ध आयु काल का दो गुना होता है। तो पहली स्थिति में तीन बटे चार भाग पूर्ण हो रही है अभिक्रिया, तो मतलब आपका सौ में से कितना भाग खत्म हो गया, तो भाई सौ में से आपका जो ए माइनस एक्स है मतलब कि पचहत्तर परसेंट भाग खत्म हो गया, ठीक है ना, पचहत्तर परसेंट भाग खत्म हो चुका है। तो यहां से देखो इसमें लिखेंगे क्या, समझना थोड़ा सा इस वाले सूत्र से, यहां पर बनेगा के बराबर two point three zero three upon T और यहाँ पर आ जाएगा लॉग और ए प्रारंभिक सांद्रता ए आपका सौ ही रहेगा, है ना, ए का मान, और बटे ए माइनस एक्स जो यहाँ पर ए माइनस एक्स की जगह पर आप क्या लिखोगे, सौ में से ये तीन बटा चार यानी पचहत्तर परसेंट गया, सौ में से पचहत्तर तो कितना बचेगा, पच्चीस बचेगा, पच्चीस बचा तो पच्चीस से सौ को भाग करा दो तो चार हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो लॉग चार यानी कि ये जो वैल्यू आ रही है आपकी, तो ये निकल के आ रहा है के बराबर two point three zero three upon T और लॉग यहाँ पर क्या हो जाएगा चार। लॉग चार को आप क्या लिख सकते हो यहाँ पर, लॉग चार को भैया आप लोग टू लॉग टू भी लिख सकते हो, ये आपको याद रखना। लेकिन यहाँ पर आप लोग लॉग चार अभी लिख दोगे तो कोई आ, मतलब खास दिक्कत नहीं, तो यहाँ पर लॉग चार लिख दो और मान लो आप लोग इसको समीकरण नंबर एक, इसको हाईलाइट कर देते हैं थोड़ा सा ताकि आपको पता रहे। ये हमारा क्या है, समीकरण नंबर एक है। इसी तरीके से अब दूसरी स्थिति में आओ, यहाँ पर सेकंड स्थिति कह रहा है कि अगर अर्धायु काल यहाँ पर यानी अब अभिक्रिया को जो सांद्रता होगी वो आधी समाप्त होगी। अभी तक तीन बटा चार भाग हो रही थी लेकिन अब एक बटा दो भाग हो रही है, ठीक है ना। अर्धायु का मतलब एक बटा दो, आधा, ठीक है। तो जब आधा होगा तो अब देखो आधे के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा। अब आपको लिखना है यहाँ पर कि इसी प्रकार आधी अभिक्रिया के लिए, यानी कि जो टी हाफ है, है ना, तो अब यहाँ पर आप लोग आधी अभिक्रिया के लिए लिखो। अभी देखो ये टाइम है, हमें टाइम निकालना था, अभी ये के के पदों में लिखी है, अभी हम लोग इसको टी के पदों में लिखेंगे, है ना, टी के पदों में लिखेंगे। तो यहाँ पर आप लोग इसको देखो टी के पद में अगर लिखोगे तो यहाँ पर हो जाएगा टी थ्री बाई फोर, यानी कि ये इसी वाले को, क्योंकि तीन बटा चार भाग के लिए है, तो ये हो जाएगा two point three zero three upon क्या है के, और ये हो जाएगा लॉग फोर। इसको भी आप लोग समीकरण एक मान सकते हो, इसी को हम लोग इस रूप में लिखे हैं, ठीक है। अब आओ दूसरे वाले के लिए, टी हाफ के लिए, तो यहाँ से आपको लिखना है इसी प्रकार, ठीक है ना, इसी प्रकार यहाँ से आएगा T half, T one by two. T half के लिए जो होगा वो हो जाएगा क्या यहाँ पर टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और यहाँ पर हो जाएगा के, और यहाँ पर आएगा देखो इसमें, यहाँ पर आपका प्रारंभिक सांद्रता सौ ही रहेगी, लेकिन यहाँ पर आपका पचास हो जाएगा क्योंकि आधा अभिक्रिया हो रहा है, तो सौ बटा पचास हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपको क्या लिखना है लॉग लॉग सौ और ए माइनस एक्स की जगह पर क्या रखोगे, जो ये सूत्र हमने लिया था, ये वाला सूत्र, इस वाले सूत्र में ए का मान प्रारंभिक सांद्रता और ये आपका आधा यानी आधा जो हो रहा है एक बटा दो, तो भाई सौ का आधा कितना होता है पचासी तो होता है, तो इसकी जगह पर पचास रखना है आपको, ये चीज़ है मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो आप क्या हो जाएगा, सौ के बटे में पचास, तो जीरो जीरो पाँच से दस तो यानी दो, तो लॉग टू हो जाएगा, तो T one by two equal to यहाँ पर हो जाएगा two point three zero three बटे के, और यहाँ पर हो जाएगा लॉग टू। ये बन गया हमारा समीकरण नंबर दो। तो यहाँ से दो समीकरण हमारे पास आ चुके हैं, एक आपका ये वाला टी वन बाई टू वाला और एक आपके पास टी थ्री बाई फोर वाला, दोनों आ चुके हैं और दोनों समय को हमें कंपेयर करके बताना है कि कौन सा दोगुना होगा किसका, ये कंपेयर करना है आपको, ठीक है। तो समीकरण एक और दो में क्या करना है आपको, यहाँ पर लिखना है समीकरण एक में दो का भाग देने पर, इतना लिखना है आपको। यहां से आप लिखेंगे समीकरण एक में, ठीक है, दो का दो का क्या कराना है, भाग, भाग देने पर, इतना याद रखना। समीकरण एक में दो का भाग देते हैं। समीकरण एक आपके पास देख सकते हो टी थ्री बाई फोर दिया गया है, तो टी थ्री बाई फोर और अपॉन यहाँ पर दूसरा वाला क्या है, टी वन बाई टू है, ये आपके सामने जो दिया है टी वन बाई टू, यहाँ पर इधर हो गया लेफ्ट का। अब राइट साइड में आओ, राइट साइड में आपका two point three zero three upon के लॉग फोर है पहले में, तो यहाँ पर लिखेंगे two point three zero three upon के और ये है लॉग फोर, और इसके बटे में क्या है दूसरे वाले समीकरण को आप देखो यहाँ पर, तो ये दिया है आपके पास कितना 2.303 के यहाँ पर लॉग टू, तो इसको यहाँ पर रखते हैं इसके बटे में 2.303 अपॉन के और यहाँ पर लॉग टू। तो देखो ये दोनों जो वैल्यू है यहाँ पर, ये वैल्यू दोनों क्या बराबर है आपस में, तो ये क्या होगी कट जाएंगी, ठीक है। बचेगा क्या लॉग फोर बटे लॉग टू, इतना बच रहा है। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा T three by four upon कितना T one by two equal to log four को आप लिख सकते हो लॉग प्रॉपर्टी से टू लॉग टू, ठीक है ना, और बटे में आपका लॉग टू ऑलरेडी है, तो लॉग टू से लॉग टू कैंसिल हो क्योंकि ये बराबर है, इधर बचा केवल टू, तो यहाँ से जो आपका वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है T three by four equal to two, यहाँ पर इधर बच रहा है केवल टू, है ना, ये आपका केवल इधर टू बच रहा है, और ये आपका जो टी वन बाई टू है ये इसके गुणे में आ जाएगा इधर, ठीक है ना। तो जब इधर गुणे में जाएगा तो यहाँ पर लिख देना है टी वन बाई टू, और यहाँ पर इस तरीके से ये वैल्यू आपकी आ रही है T three by four equal to two into two into यहाँ पर क्या हो जाएगा टी वन बाई टू, जो कि ये आपका प्रूफ होगा कि ये दोगुना है इसका, ठीक है। यही आपको सिद्ध करना था कि दो गुना है या नहीं, आप क्वेश्चन में भी देख सकते हो। और इस तरीके से ये प्रूफ हो गया कि हमारा करने में जो लगा समय है वो कितना होता है, अर्धायु का दोगुना होता है। तो इस तरीके से ये दो समीकरण बनाएंगे और ये क्वेश्चन पूरा का पूरा सॉल्व आपका हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर अगर देखो आप तो कह रहा है गुणात्मक विश्लेषण में उपयुक्त उदाहरण देते हुए जटिल यौगिकों के महत्व को समझाइए। नेक्स्ट निम्नलिखित में से वन आयोडोब्यूटेन प्रस्तुत करने का रासायनिक समीकरण लिखिए। जैसे वन ब्यूटेनॉल हो गया, इसके बाद वन क्लोरोब्यूटेन हो गया, वन ब्यूट वन इन हो गया, है ना। अगला यहाँ पर घा नंबर प्रश्न है, कह रहा है कि एक एरोमेटिक यौगिक जो कि ए है जलीय अमोनिया के साथ गर्म करने पर कह रहा है यौगिक बी बनाता है। पहले ए यौगिक था, है ना, और दोबारा से यौगिक बी बना देता है, जो कि बी are to यानी ब्रोमीन तथा के ओ एच के साथ गर्म करने में पर अणुसूत्र C six H seven N वाला यौगिक सी बना देता है। अब सी बन गया, ठीक है, तीसरे स्टेप में। तो बताओ कि ए बी सी यौगिक की संरचना और इनके नाम, जो हमारे यहाँ पर ए बन रहा है, कहीं पर बी बन रहा है, कहीं पर सी बन रहा है, इनके नाम बताओ कि ए बी सी आखिरकार क्या बनेंगे। तो अब ये क्वेश्चन आपको करना है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर पांचवा स्टार्ट होता है। पांचवें प्रश्न में जो का नंबर कह रहा है अम्लीकृत पोटेशियम परमैंगनेट यानी के एम एन ओ फोर विलयन किस प्रकार से फेरस सल्फेट से अभिक्रिया करेगा, एस ओ टू से अभिक्रिया करेगा, ऑक्सैलिक अम्ल से अभिक्रिया करेगा या सोडियम थायो सल्फेट के साथ अभिक्रिया करेगा। तो आपको इसमें बताना है कि आखिरकार ये किस तरीके से आपका रिएक्शन करेगा, ठीक है। अब यहां पर आपका आता है भाई खा नंबर प्रश्न, जिसमें कि आपको आईयूपीएसी करने हैं और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड यानी कि जो आपका चैप्टर नंबर फाइव है हमारा, है ना, चैप्टर नंबर जो हमारा फाइव है उपसह संयोजन यौगिक, उपसह संयोजन यौगिक, ये वाला चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे मतलब पाँच नंबर का आपका आईयूपीएसी पक्का आएगा। तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियो ऑलरेडी पहले डाल रखे हैं और आपको रेगुलर मैं काफ़ी सारे आईयूपीएसी के ऊपर वीडियो ला दूंगा। तो इन यौगिकों का नाम आप लोग खुद से करने का प्रयास करना और अगर नहीं आ रहा है तो कमेंट करना, मैं आपको बताऊंगा जरूर, ठीक है ना, वीडियो आपको मिलेंगी। तो देख सकते हो, स्क्रीनशॉट कर लो, काफ़ी महत्वपूर्ण ये टॉपिक है। फिर क्या होता है जब कैसे प्राप्त करेंगे के अंतर्गत ये यौगिक दिए गए हैं, जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ इस तरीके से, है ना, चार यौगिक हैं, चार आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन ये यहाँ से बनते हैं। जैसे वन ब्रोमो प्रोपेन को टू ब्रोमो प्रोपेन से, है ना, टू ब्रो ब्रोमो प्रोपेन से वन ब्रोमो प्रोपेन कैसे प्राप्त करोगे, क्लोरोबेंजीन से डाइफेनिल, क्लोरोबेंजीन से फिनॉल, है ना, इस तरीके से क्या है आपको यहाँ पर कराना है कैसे प्राप्त करेंगे के अंतर्गत ये क्वेश्चन, ठीक है ना। ऐसे यहाँ पर आपका सामने घा नंबर क्वेश्चन, ग्लूकोज को को ग्लूकोज फेनिल हाइड्रोजोन तथा एन हेक्सेन में किस प्रकार परिवर्तित कीजिएगा, केवल रासायनिक समीकरण दीजिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर छठवें प्रश्न, एक जलीय विलयन जिसमें बारह दशमलव चार आठ ग्राम बेरियम क्लोराइड एक के जी यानी एक किलोग्राम जल में घुला है, तो तीन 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 सौ तिहत्तर दशमलव जीरो आठ दो तीन दो केल्विन पर उबलता है। बेरियम क्लोराइड की वियोजन की मात्रा की गणना कीजिए, जहां पर केबी का वैल्यू दिया गया है आपके सामने, इसको देख सकते हो, है ना, केबी का मान, और ये बेरियम क्लोराइड के लिए आपका यहाँ पर इसका मोलर द्रव्यमान दिया गया दो सौ आठ दशमलव तीन चार। अथवा करके एक क्वेश्चन यहाँ पर इसी के अथवा में है, देखो तो काफी सारे क्वेश्चन वैसे बोर्ड एग्जाम में आते हैं। अथवा में क्या है, NaCl का एक दशमलव दो परसेंट विलयन ग्लूकोज के सात दशमलव दो परसेंट विलयन के समापरसरी है, तो NaCl विलयन के वान टॉप गुणांक की गणना करो, ठीक है। और खा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित यौगिक अभिक्रियाओं में प्रयुक्त अभिकर्मक के नाम बताओ। इन अभिक्रियाओं में बताना है कि कौन कौन से अभिकर्मक प्रयुक्त होते हैं। जैसे कि पहला है फिनॉल का दो चार छः आठ ट्राइब्रोमोफिनॉल के से ब्रोमी ब्रोमीनन बनाना है तो कौन सा अभिकर्मक प्रयुक्त होगा। ऐसे ही सेकंड है बेंजिल अल्कोहल से बेंजोइक अम्ल में परिवर्तन। नेक्स्ट यहाँ पर है प्रोपेन टू ऑल का प्रोपीन में निर्जलन, ठीक है।
ब्यूटेन टू ओन से ब्यूटेन टू ऑल में परिवर्तन, तो कौन सा अभिकर्मक। पांचवा नंबर देख लो आप लोग, प्राथमिक अम्ल का कार्बोक्सिलिक अम्ल में ऑक्सीकरण करना है, ठीक है। अथवा में क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कह रहा है निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी करिए। जैसे कि आपके सामने यहाँ पर पहला एक राइमर टीमैन अभिक्रिया है। राइमर टीमैन अभिक्रिया क्या होती है इसको समझ लो थोड़ा सा। देखो, जब फिनॉल की क्रिया जलीय के ओ एच की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म से कराई जाती है तो सैलिस एल्डिहाइड प्राप्त होता है और इस अभिक्रिया को राइमर टीमैन अभिक्रिया कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर देख सकते हो फिनॉल दिया गया है C six H five O H plus यहाँ पर जोड़ा है, यहाँ पर इसमें chloroform C S C L three और यहाँ पर इसी में लिया है के ओ एच की जगह पर एन ए ओ एच। जब इसको कराते हैं तो यहाँ पर आपका बनता क्या है भाई, सैलिस एल्डिहाइड, जो कि आपके सामने दिया है यहाँ पर इस तरीके से यौगिक बनता है, ठीक है। ये आपका फिनॉल है, या इस तरीके से रिएक्शन कराओ या आपको दूसरे तरीके से संरचना बना के रिएक्शन कराओ, दोनों आपका सही माना जाएगा। यहाँ पर दो तरीके से जो है आपको समझाया गया है, ठीक है। तो जिस तरीके से आपको आसान लगेगा वैसा ही आपको करना है। पहला ये वाला और दूसरा ये वाला, इसमें संरचना बना के और इसमें सूत्र लिख करके, दोनों सेम है, ठीक है। इसी के साथ यहाँ पर नेक्स्ट है विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया। इसमें देखो किसी धातु एल्कोक्साइड को किसी एल्किल हाइलाइड के साथ गर्म करके ईथर प्राप्त करना विलियमसन संश्लेषण कहलाता है। तो ये ईथर के निर्माण की विधि होती है मेन चीज, ठीक है। तो इसमें जैसे सोडियम एथॉक्साइड हो गया और एथिल आयोडाइड गर्म कर देंगे और यहाँ पर डाइएथिल ईथर बन गया और यहाँ पर सोडियम आयोडाइड बन गया। इसको बोलते हैं क्या हम लोग, इसको बोलते हैं विलियमसन संश्लेषण ईथर विधि, ठीक है। तो क्लियर है, स्क्रीनशॉट कर लेना, काफी ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न यहां पर आपके पास एक numerical टाइप का क्वेश्चन है, जिसमें प्रश्न क्या कह रहा है, सेल अभिक्रिया लिखते हुए निम्नलिखित सेल का वी विद्युत वाहक बल ज्ञात करो, ई एम एफ का मान ज्ञात करना है इसमें, ठीक है। जो कि यहाँ पर आपके सामने सेल का अभिक्रिया है, एनोड और कैथोड का मान दिया गया है, आपको पता है इसमें सूत्र लगा देना है E naught anode minus E naught cathode. तो यहाँ पर 80 से आप लोग क्या है चौंतीस घटा दोगे, जो आपका आएगा 46 वोल्ट जो है इसका मात्रक मतलब zero point four eight four six volt जो है इसका आंसर आता है। तो बस सूत्र इसमें इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग लगा करके आराम से इसको निकाल सकते हो। चैप्टर नंबर टू से यह क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में लगभग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से एक दो क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। तो ये लास्ट क्वेश्चन था, अथवा करके इसी में एक क्वेश्चन देखो यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर डेनियल सेल के लिए मानक इलेक्ट्रोड विभव जो कि है 1.1 वोल्ट है, तो निम्नलिखित अभिक्रिया के लिए मानक गिब्स ऊर्जा की गणना कीजिए। ऐसे ही यहाँ पर इसका समीकरण ये दिया है, तो आप इसको देख सकते हो। फिर आपका क्या होता है जब, क्या होता है, देखो क्या होता है जब में केवल रासायनिक समीकरण देना। पहला क्या है, कैल्शियम एसीटेट तथा कैल्शियम फॉर्मेट के मिश्रण को शुष्क आसवन किया जाता है, तो क्या होगा ये बताना है इसमें, ठीक है।
एसीटोन का सांद्र एच टू के साथ आसवित किया जाता है तो क्या होगा? क्लोरोफार्म के साथ एसीटोन की क्षार की उपस्थिति में गर्म किया जाता है। फार्मिक अम्ल को फेलिन विलयन के साथ, फार्मेल्डिहाइड को एनओएच के सांद्र विलयन के साथ गर्म करना है। अथवा में आपका दिया है भाई निम्नलिखित को समझाइए, जैसे बेंजाइन संघनन क्या होता है। नेक्स्ट यहाँ पर है पार्किन अभिक्रिया को समझाना है। फिर क्या है क्रॉस कैनिजारो अभिक्रिया क्या होती है। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा पेपर जो कि था बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए आपका, तो मैंने आपको पूरा समझा दिया है और हर क्वेश्चन लगभग मैंने करा दिए हैं। तो अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो और ऐसे वीडियो देखना अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब, आप लोग चैनल को भाई साहब सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अब आपको यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मिलने वाले हैं। और ये बोर्ड एग्जाम 25 के लिए एकदम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आज के इस वीडियो में मैंने आपको कराए हैं, ठीक है ना। तो बस जितने भी बच्चे हमारे 25 में एग्जाम देने वाले हैं, ऐसे ही रेगुलर आपको वीडियो मिलेंगी इसी चैनल पर। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।